Hello guys, good evening, welcome to your YouTube channel younger age. So आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बारे में। एक ऐसा Notification आया हुआ है 2024 का, जिसका वीडियो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगा, बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरे ही चैनल पे सबसे पहले मैं अपलोड कर रहा हूँ। सबसे अच्छी बात है, कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है, कोई एप्लीकेशन फी नहीं है फीमेल एससी एसटी कैंडिडेट के लिए, ठीक है। और सैलरी की अगर मैं बात करूँ, sixty six thousand rupees per month यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी। सिंगल एग्जाम है, कोई मेन्स का इसका एग्जाम नहीं है, एक एग्जाम आपका होगा रिटर्न वाला। ओके, तो चुपके से आप इस फॉर्म को भर लीजिए अगर आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए, क्योंकि इसके बारे में किसी को पता नहीं है। तो वो कौन सी जॉब है मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। उसके पहले अगर आपने अभी तक हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया, इसको जरूर से ज्वाइन करिए। इसमें मैं सारे वीडियोस की लिंक शेयर करता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। सो गाइस, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम लोग आ चुके हैं इसके ऑफिशियल Notification पे। Press Council of India इसके तरफ से Notification आया हुआ है Assistant Section Officer पोस्ट के लिए, जो कि Group B Non-Gazetted post है। 18 मई 2024 का ये Notification आया हुआ। सो टोटल पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो 3 पोस्ट का वैकेंसी है, जनरल के लिए 2, ओबीसी के लिए 1। बाकी सैलरी यहाँ पे आप देख सकते हैं, लेवल 6 की सैलरी यहाँ पे मिलेगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं, बैचलर डिग्री होना किसी भी यूनिवर्सिटी से आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी प्रेफर डिजायरेबल पे आपको ध्यान नहीं देना है, बस सिंपल सा मिनिमम इतना आपको चाहिए, ग्रेजुएशन चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आपको इसमें टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करना होगा। मिनिमम आपका जो टाइपिंग स्पीड है 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होना या फिर 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में होना, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की अगर मैं बात करूं, 20 से 30 साल इसमें एज लिमिट दिया गया है। बाकी relaxation as per government rule यहाँ पे आपको मिल जाएगा, बट वैकेंसी जो है ओबीसी कैटेगरी के लिए है, तो यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाएगा 3 साल। एससी एसटी कैंडिडेट को रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, उनको अपने कैटेगरी में ही अप्लाई करना होगा, बट फाइट वो जनरल से करेंगे। एप्लीकेशन फी की अगर मैं बात करूँ, हंड्रेड रुपीज एप्लीकेशन फी है। बाकी SC ST women candidate इनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप कैश से भी डिपॉजिट कर सकते हैं, डीडी से भी कर सकते हैं, चेक से भी कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद जो यूटीआर नंबर रहेगा वो आपको फॉर्म के साथ लगाना है, देन यहाँ पे आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। बाकी कहाँ पे आपको पे करना है ये एड्रेस दिया हुआ है, अकाउंट नंबर वगैरह दिया हुआ है। अब सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूँ, सिंगल एग्जाम है, देख सकते हैं 4 सेक्शन होंगे। रीजनिंग के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, मैथ्स के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स और इंग्लिश के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स। टोटल 2 घंटे का समय मिलेगा, 0.25 नेगेटिव मार्किंग इसमें है। ये जो पैटर्न है पूरा का पूरा एसएससी पैटर्न पे है। इसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा जो कि टाइपिंग टेस्ट है। इसमें आपको एसे, लेटर, प्रेसी राइटिंग आपको लिखना होगा, जो कि 100 मार्क का होगा, 60 मिनट का आपको समय मिले। सिलेबस यहाँ पे आप देख सकते हैं, सिलेबस दिया हुआ है, पूरा डिटेल में पढ़ सकते हैं। बेसिकली पूरा एसएससी पैटर्न पे है, एसएससी सीजीएल आप बोल सकते हो, सीएचएसएल आप बोल सकते हो, उसी पैटर्न पे पूरा का पूरा पेपर पैटर्न है। सो एग्जामिनेशन सेंटर की अगर मैं बात करूँ तो डिस्क्लोज नहीं किया गया है। मेनली आपका जो है हो सकता है दिल्ली में ही एग्जामिनेशन सेंटर हो, क्योंकि ये न्यू दिल्ली से Notification आया हुआ, ठीक है। तो ये फॉर्म जो है आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, ऑनलाइन नहीं है।
आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसका सेल्फ अटेस्टेड जो है वो कॉपी आपको लगाना है और इस एड्रेस पे सेंड करना है to the secretary Press Council of India, Suchna Bhavan, eight CGO complex, Lodhi Road, New Delhi one one zero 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 three within forty five days of the date of publication. मतलब 45 दिन है 18 मई से लेके। बाकी ये है इसका एप्लीकेशन फॉर्म, ये आप अपना फोटो लगाना है और ये जो सारी डिटेल है पूरा का पूरा फिलअप करना है। इस एड्रेस पे आपको बाय पोस्ट, स्पीड पोस्ट से सेंड कर देना है आपका एप्लीकेशन फॉर्म। डाउनलोड कर लेना, प्रिंट आउट निकाल लेना, उसको फिलअप कर देना एंड then send कर देना एनवलप में, ठीक है। पूरा डिटेल यहाँ पे डालना है। यूटीआर नंबर जो आप ऑनलाइन पेमेंट करोगे उसका नंबर यहाँ पे आपको डालना है, ठीक है। बाकी चेक डीडी का भी यहाँ पे दिया हुआ है, आप वो भी चिपका सकते हो। तो ये था पूरी डिटेल जानकारी। अगर आपको गवर्नमेंट जॉब की बहुत ज्यादा जरूरत है तो डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई करना, चुपके से अप्लाई कर दो, किसी को पता नहीं है, क्या पता दो वैकेंसी में आपका नंबर हो, क्योंकि ज्यादा लोग अप्लाई नहीं करेंगे because of the offline form और दिल्ली सेंटर होगा, इसलिए भी काफी लोग अप्लाई नहीं करेंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो डेफिनेटली अप्लाई करना, मेरे चैनल के सब्सक्राइबर हो डेफिनेटली अप्लाई करना अगर आपको जॉब चाहिए तो। बाकी वीडियो पसंद आया लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना।